देश का सर्वोच्च नागरिक पद्म पुरस्कार 2024 राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने प्रदान किया। कुल पैंसठ पुरस्कार प्रदान किए गए, जिनमें महाराष्ट्र के छह गणमान्य व्यक्तियों को अपने क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
राष्ट्रपति भवन में शाम को आयोजित एक भव्य समारोह में राष्ट्रपति द्वारा पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए। इस कार्यक्रम में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री अमित शाह, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर और अन्य वरिष्ठ केंद्रीय मंत्री मौजूद रहे। पद्म पुरस्कार समारोह के दूसरे चरण में दो पद्म विभूषण, आठ पद्म भूषण और पचपन पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किए गए। भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण तमिल सुपरस्टार चिरंजीवी और अभिनेत्री नर्तकी वैजयंतीमाला बाली को प्रदान किया गया। इन दोनों अभिनेताओं ने भारतीय सिनेमा और कला के क्षेत्र में अमिट योगदान दिया है। महाराष्ट्र राज्य के छह गणमान्य व्यक्तियों को विभिन्न क्षेत्रों में उनके अमूल्य योगदान के लिए सम्मानित किया गया। साहित्य, शिक्षा एवं पत्रकारिता के क्षेत्र में होरमुस जी एन कामा, चिकित्सा के क्षेत्र में डॉक्टर अश्विन मेहता, साहित्य, शिक्षा, पत्रकारिता के क्षेत्र में योगदान के लिए कुंदन व्यास को पद्म पुरस्कार प्रदान किया गया। शंकर बाबा पापड़कर को पुरस्कार समाज सेवा के क्षेत्र में, उदय विश्वनाथ देशपांडे को खेल और मल्लखाम प्रशिक्षण के क्षेत्र में, चंद्रशेखर महादेव मेश्राम को चिकित्सा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।